Hello friends, welcome to the success Kendra. Friends, आप सभी को good morning और सबसे पहले तो फटाफट आप एक बार session को like कर दीजिए और इसका link किसी भी एक ग्रूप में जहां कई भी आप हैं चाहाँ वह टेलिग्राम ग्रूप हो, Facebook ग्रूप हो या WhatsApp ग्रूप हो वहाँ पर फटाफट share कर दीजिए ताकि और भी उपर आई हुई है, उसकी exam में बहुती कम समय बचा हुआ है, महज 20 दिन बचे हुए है, 20 दिन से कम ही समय आप ले लिजिए, तो उसके लिए आज से हम लोग एक super fast revision वीडियो को cover करेंगे, इसमें total 100 प्रशन है और ये सारे के सारे प्रसन जो है, काफी important है, यानि कि अब हम लोग only BBI questions को cover करेंगे, आपको रोज साम में एक practice rate, full length practice rate दिया जा रहा है, continue आपको full length practice rate दिया जाएगा, friends अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो चैनल को subscribe कर लिजे, और ये जो बगल में bell icon दिख रहा है, घंटी का निसान दिख रहा है, इसको जरूर दबा लिजेगा, ताकि जब भी बिहार पुलिस कॉंस्टेबल भरती वर्स 2023 से संबंदित कोई भी important video upload किया जाए, तो उसका notification सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए, तो चलिए, friends, session आज के start करते हैं, एक बार मैं फिर से आप से request कर रहा हूं, कि फटा-फट session को like कर और इसका link किसी भी एक group में अवस्य ही share कर दीजिए, चलिए, start करते हैं, friends, आज के session का, यानि कि बिहार पुलिस, super fast revision session का, पहला प्रशन पढ़ेंगे, देखिए, पहला प्रशन है, कि भारत में जल प्रदूसन निवारन और नियंतरन अधिनियम कब अधिनियमित किया गया था, बड़ा ही महतपुन प्रशन है, आपकी exam के दृष्टी कोन से, यानि कि बिहार पुलिस की exam के दृष्टी कोन से, सभी लोगों का answer live chart में comment करना है, मेरे प्यारे भाई और बहन, सब को answer comment करना है, और अब आपको revision करना है, जो चीज आपका छूट गया है, बचा हुआ ह जिसको आपने नहीं देखा है, उसको आप एक बार पढ़े लिजिए, एक नजर पढ़े लिजिए, ज्यादा से ज्यादा revision करिए, जो आपने पहले से पढ़ा हुआ है, सभी लोग इसका answer comment करेंगे, कि भारत में जल प्रदूसन निवारन और नियंतरन अधिनियम कब अधि ज्यादीजेगा, देखिए, जल प्रदूसन के नियंतरन और रोक थाम तथा देश में पानी की उच गुणवता बनाये रखने हैतू, वर्स 1974 में, यानि कि 1974 में, जल प्रदूसन निवारन और नियंतरन अधिनियम अधिनियमित किया गया था, इसका correct answer option number C हो जाएगा, 1974, ध ज्यान रखेंगे, 1972 में, 1972 में वन्ने जिव सनरक्षन अधिनियम को लागू किया गया था, वन्ने जिव सनरक्षन अधिनियमित किया था, 1972 में, 1973 में project tiger की शुरुआत हुई थी, आपको भलिभानती याद भी है, और 1986 में परयावरन सनरक्षन अधिनियम को लागू किया गया था सभी points को friends ध्यान रखेंगे इस तरह से एक प्रशन जो है आपकी एक्जाम में पूछा जाता है चलिए बिलकुल बिहार पुलिस का ही pattern है दूसरा प्रशन की आधे अधूरे प्रसिद उपनियास के लेखक कौन है चुकि हम लोग 100 प्रशन को cover करेंगे इस session में तो थोड़ आप लोग जल्दी जल्दी answer कमेंट करें ताकि जल्दी से हम लोग session को cover कर लें session काफी लंबा ना हो चलिए आधे अधूरे प्रसिद उपनियास के लेखक कौन है तो आधे अधूरे प्रसिद उपनियास के लेखक जो है ये मोहन राकेस है option B right answer हो जाएगा अच्छा महादे देवी वर्मा की कुछ रचनाएं है याद रखेंगे जैसे की निर्जा निर्जा पूछा जाएगा कि किसकी रचना है तो महादेवी वर्मा का उसके बाद दीप सिखा भी इनी की रचना है दीप सिखा इसे भी आप अवस्य ही ध्यान रखिएगा चले next question करेंगे अगला प प्रोष्णों में से अगर आप 65 भी करेक्ट कर लेते हैं तो समझे कि आपकी त्यारी बेहतरीन है आप प्रयास करिए कम से कम 70 लाने का काफी अच्छे लेबल के प्रशन आपको देखने को मिलेंगे बताए लीग आफ नेशन्स कब अस्तित्तों में आया था देखे में रखते हुए 10 जनवरी 1920 को 10 जनवरी 1920 को लिग आफ नेशन्स की अस्थापना की गई थी इंपोर्टेंट है काफी इंपोर्टेंट है इसको आप भी भी आई लगा लिजे इसको आप निस्तित ध्यान रखेंगे चले नेक्स्ट कुस्चन है कि केप आप गूड होप को कि किसने खोजा था बिहार पुलिस का यह सुपर फास्ट रिविजन सेशन है और रोज यहां सेशन आपके लिए लेकर के मैं आऊँगा अगर आपका सयोग बहतरीन तरीके सपराप्त होगा तो मुझे मोटिवेशन मिलेगा और कंटेंट आपके लिए रेगूलर आता रहेगा देखे केप अप गूड होप की खोज जो है यहां किसने किया था तो यहां पुर्तगाली खोजी यात्री था बार्थो लोमिव डियाज इसी ने जो है केप अप गूड होप को खोजा था और केप अप गूड होप जो है यहां पूरवी एसिया और इरोप को अफिरिका के द आसको डिगामा ने किया था अमिर्का का जराब कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा ठीक है चलिए नेक्स्ट कुस्सन है हमारा अगला प्रशने कि किसी पदार्थ के बिलियन को गर्म करने पर उसकी बिलियाता पर निमने लिखित में से क्या प्रभाव पड़ता है सभी सब् प्रफी भी है पोलीटी भी है एकनॉमिक्स भी है ठीक है चले बताएगा कि किसी पदार्थ के बिलियन को गर्म करने पर उसकी बिलियाता पर निमने लिखित में से क्या प्रभाव पड़ता है चले यहां पर ध्यान दीजिएगा देखे किसी पदार्थ को गर्म करने पर उस उसमें और अधिक पदार्थ गोला जा सकता है यानि कि उसकी बिलयता क्या होगी उसमें और अधिक पदार्थ गोला जा सकता है यानि कि उसकी बिलयता बढ़ जाएगी तो गर्म करने पर बढ़ती है अच्छा एक important points आप ध्यान रखेंगे stark mark लगा करके कि जब billion में कोई पद जार्थ एक सीमा के बाद और अधिक नहीं गोला जा सकता है ऐसा billion को संत्रिप्त billion कहा जाता है इसे भी आप ध्यान रखेंगा चले friends प्लीज एक बार session को like कर दीजे मैं आपसे हाथ जोड के request कर रहा हूँ आप सभी को सिक्चक दिवस की हारदिक सुभकामनाय नेरंतर आप सभी की सुभकामनाय आपके साथ जुड़ी हुई है निस्सित रूप से आपको सफलता इस्वर प्रदान करेंगे चले वीडियो को एक बार like कर दीजे और इसको ज्यादा से ज्यादा से शेयर कर दीजेगा हाली में न्यूजिलेंड के नय प्रदान मंतरी कौन बने हैं न्य कि Infinite allez न्यूजिलेंड की राएदानी कहां पर है तो न्यूजिलेंड की राएदानी जो है यह वेलिंग और टन है इसे भी आप ज़रूर याद रखेंगे चलिए और न्यूजिलेंड में कौन सा गहास का मैदान है तो केंटबरी गहास का मैदान जो है यहां न्यूजिलेंड में है साथ साथ इसे भी आप ध्यान रखते चलिएगा चले कोस्टन नमबर सेबन है कि इंगलेंड ने अमिर्का पर देखे काफी इंपोर्टेंट कोस्टन है अल्रडी बिहार पुलिस में 1765 का स्ट्रांप एक्ट जो था यहां ग्रेट ब्रेटन की संसत की एक अधिनियम था जिसने अमिर्का में ब्रेटिस उपनिवेशो पर परत्यक्ष कर लगाया था रैट अंसर इसका 1765 हिस भी हो जाएगा किसी भी प्रश्ण में अगर आप डाउट है तो कोस्टन नमबर लि उत्तक का उधारन है यानि कि कनेक्टिंग टीसू का एक्जामपल है यह प्रश्ण बार बार पूछा जाता है अचा कनेक्टिंग टीसू जो होता है या उत्तक मानों सरीर में यानि कि संयोजी उत्तक मानों सरीर में एक अंग से दूसरे अंग को जोड़ने का कारे करता है औ तो यहाँ कोलेजन नामक प्रोटीन है, कोलेजन नामक प्रोटीन इसका मुख्य घर्टक होता है संयूजी उत्तक का, संयूजी उत्तक के एक्जामपल अस्ति यानि की बोन, उपास्ति और रक्त सभी हो जाएगा, option number D, इने में से सभी correct answer हो जाएगा, चले, मैं प्रयास करूँगा आपको अच्छे से समझाते चलू, इससे बहतरिन सेशन, इससे बहतरिन तरीके से आपको पूरे YouTube पर कोई नहीं बताएगा, आप जाएगे और देखिए, compare करिए, जहाँ आपको अच्छा लगता है, वहाँ पर पढ़िए, आप बिल्कुल स्वत कब किया गया था, यह हस्ताक्षरित कब वहा था, तो 16 सेप्टमबर 1987 को, इस पर हस्ताक्षर किया गया था, और इसलिए प्रतेक वर्स 16 सेप्टमबर के दिन, विश्व ओजोन दिवस मनाये जाता है, अब आप समझ गाऊंगे कि Montreal Protocol कि से सम्बंदित है, तो ओजोन परत के सन रक्षन से, यह हस्ताक्षरित हुआ था 16 सेप्टमबर 1987 को, और इसलिए प्रतेक वर्स 16 सेप्टमबर को विश्व ओजोन दिवस मनाये जाता है, और यहा प्रभावी कब हुआ था, यहा प्रभावी प्रोटोकॉल कब हुआ था, मॉंट्रियल प्रोटोकॉल, तो यहा एक ज फ्रोटोका सफेद कैंसर नामक रोग जो है, यहां किसके कारण होता है, देखें यहां जो सफेद कैंसर है, इसको मैसो थैलियोमा भी कहा जाता है, और यहां सफेद कैंसर जो होता है, यहां होता है किसके कारण, तो मुख्यता एसबेस्टस फाइवर के स्वसन के साथ, फ्र भडों में एकत्रित होने के कारण होता है, तो एसबेश्टस इसका right answer हो जाएगा, एक इटाई, इटाई रोग है, इटाई, इटाई रोग जो होता है, ये judas के कारण होता है, और एक mini माता रोग है, यह chamini माता रोग यहाँ पारा यानि कि कहिए मरकरी या इसका सिंबॉल है एच जी इसकी अधिकता के कारण होता है मीनी माता के लिए चलिए फ्रेंड्स एक बार सेशन को प्लीज प्लीज लाइक कर देजिए देखे कॉपर के किस मिसर धातू में जिंक नहीं होता है जरा ध्यान से प का मिसर धातू है जर्मन सिल्वर किस का मिसर धातू है तो यहाँ कॉपर जिंक और निकल का मिसर धातू है बेल मेटल यानि की बेल धातू जो होता है यहाँ कॉपर और टीन का मिसर धातू है और गन मेटल जो है गन मेटल यहाँ कॉपर टीन और जिंक का मिसर धातू है यहां पर जिंक है तो किसमें जिंक नहीं है बेल धातु में जिंक नहीं है ठीक है और यह सारे कौपर की मिस्रेधातु में कौपर यहां पर भी है यहां पर भी है यहां पर भी है यहां पर भी है कि लिए चलिए समिधान सभा में उदेश प्रस्ताव कब प्रस्तूत किया था समिधान सभा में उदेश प्रस्ताव को प्रस्तूत किया था पंडित ज्वाहरलाल नहरुजी ने 13 दिसंबर 1946 को समिधान सभा की पहली बेठक कवुई थी 9 दिसंबर 1946 को और इसी में सचिदानन सिना को और अस्थाई अध्यक चुना गया था। उसके बाद समिधान सबाकी दूसरी बैठक हुई थी, 11 दिसंबर 1946 को और डक्टर रेजिंदर प्रसाद जी को इसमें अस्थाई अध्यक चुना गया था। विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्याले कहां पर है। लेकिए विश्व मौसम विज्ञान संगठन की अस्थापना अगर पूछेगा तो 23 मार्च 1950 को हुई थी, आप सन याद रखेगा 1950 को, इसका हेटक्वाटर कहां पर है, इसका हेटक्वाटर स्विजरलेंड के जीनेवा में है, आचा जीनेवा में WHO का भी हेटक्वाटर है, विश्व स्वास्त संगठन का, वर्ल्ड हेल्थ और्गेनाईजिसन का, इसके अस्थापना कब हुई थी, वर्ल्ड हेल्थ और्गेनाईजिसन की, तो इसे भी याद रखेंगे, 7 अप्रेल, 7 अप्रेल 1948 को, ठ परतेक वर्स स्वास्त दिवस मनाय जाता है चली अगला प्रश्न है हमारा कि गांधी जी की डांडी यात्रा का प्रारंब का तारिक और वर्स क्या है गांधी जी की डांडी यात्रा का प्रारंब का जो तारिक है और वर्स है वो आप से पूछा जा रहा है गांधी जी की डां साबरमती आशरम से शुरुवात कहां से किया था 12 मार्च 1930 को साबरमती आशरम से और डांडी पहुंच करके 6 अप्रेल 1930 को नमक कानुन तोड़ करके इन्हां उन्हें सत्यागरह जुथा नमक सत्यागरह सविना अज्यांदुलन श्टार्ट किया था ठीक है याद रखेंगे औ और सुबास संद्र बोस जी ने गांधी जी का यह जो डांडी यात्रा था इसकी तूलना नेपोलियन के एलबा से पेरिस तक की यात्रा से किया है किस ने सुबास संद्र बोस ने ठीक है चले option B right answer हो जाएगा अगला प्रश्णी कि भारत में परियावरन संरक्षन अधिनियम किस वर्स लागू किया गया वह वर्स आपसे पुछा गया है भारत में परियावरन संरक्षन अधिनियम किस वर्स लागू किया गया वह कौन सा वर्स है तो अभी मैंने बताया था 1986 मे 1986 मे 1972 में मैंने आपको कौन सी तरंग प्रती फोटोन अधिक्तम उर्जा ले जाती है कौन सी इसमें से तरंग प्रती फोटोन अधिक्तम उर्जा ले जाती है चले बताईएगा चले यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दिजिएगा देखे नेमनलिकित में से कौन सी तरंग प्रती फोटोन अधिक्तम उर तरंग है, C क्या है, तो C जो है यहाँ प्रकास की गती है और लैम्डा जो है यह तरंग दर है, यानि कि जिसका तरंग दर यहाँ पर देखिए, जिसका तरंग दर सबसे ज़्यादा होगा, उसकी एनर्जी क्या होगी, सबसे कम होगी, जिसका तरंग दर सबसे कम होगा, उसके इनर्जी सबसे ज्यादा होगी, तो यहीं पुछा गया कि प्रतीफोटोन अधिकतम उर्जा, यानी कि जिसका तरंग दर सबसे कम होगा, उसकी प्रतीफोटोन उर्जा अधिकतम होगी, ठीक है? तो इसमें से देखे X किरन का जो है तरंग दर सबसे कम होता है X किरन का तरंग देर सबसे कम होता है इसका इसलिए इसकी प्रति फोटोन उर्जा अधिक्तम होगी रेडियो तरंग का तरंग देर जो होता है ये सबसे अधिक होता है इसलिए इसकी प्रति फोटोन उर्जा नियूंतम होगी तो दोनों को ध्यान रखेएगा चले अगला प्रश्ण को नमबर 17 देखे प्रश्ण है कि तत्व के परमानों जिसकी परमानों संख्या समान लेकिन द्रव्यमान संख्या भिन भिन होती हैं क्या कहलाता है चले बताएंगे सभी लोग इसका एंसर कमेंट करेंगे तो जिनकी परमानों संख्या समान लेकिन द्रव्यमान संख्या भिन भिन होती है उनको क्या कहा जाता है और ये जो संभारिक होता है उसमें क्या होता है उसमें द्रव्यमान संख्या समान होता है और परमानों संख्या भिन भिन होती है ठीक है चले अगला प्रश्ण है कि रज जवली वन जिव अभैरन जो है ये कहां पर है इतना तो आपको मालम चल गया कि ये बिहार राज्य में है और जवली वन जिव अभैरन जो है ये कहां पर है तो फ्रेंड्स यहां नवादा में है नवादा में ही कौकोलत जलपरपात भी है पुछा जाता है कि कौकोलत कौकोलत जल्प्रपात कहां पर है तो यह भी नावादा में ही है अच्छा मुंगेर में कल ही मैंने आपको बताया था मुंगेर में भीम बांदवन जिव अभेरन है जो है यह बेगर सराय में है ठीक है चले नेग्स्ट कुस्स ने हमारा कि महिला किरिकट ICC T20 विश्व कप 2023 किस देश ने जीता है यानि कि इसका विनर कौन सा देश रहा है इसका आयोजन कहां पर हुआ था तो सबसे पहले जान लिजे इसका आयोजन दक्षिन अफरिका में हुआ था साउथ अफरिका में हुआ था और इसमें विजेता टीम रही है ओस्ट्रेलिया यानि कि विजेता ऐस्ट्रेलिया रही है और उप विजेता जो रहा है ये दक्षिर अफरिका उप विजेता टीम रहा है क्लियर है 2024 में महिला किर्केट ICC T20 विश्वकप का आयोजन कहां पर होगा तो ये बंगलादेश में होगा, ठीक है, चलिए, question number 20 है कि किताब उलहिंद पुस्तक किसके दवरा लिखी गई है, किताब उलहिंद को लिखा किसने है, देखे किताब उलहिंद को लिखा है किसने, तो अलबरूनी ने, अलबरूनी ने लिखा है, अलबरूनी, फिरदोसी, यह यह चारों जे थे, अलबरूनी, फिरदोसी, फरुखी और उत्वी, यह चारों महमोद गजनवी के दरबार में रहते थे, किसके दरबार में, महमोद गजनवी के दरबार में, next question है कि मटकी किस राजी की निर्त सैली है, मटकी जो है यह किस राजी की निर्त सैली है, तो ध् समिधान संसोधन राष्ट पती को किसी मामले को पुनर विचार के लिए मंत्री परिशत को भेजने की सक्ति प्रदान करता है। बताएंगे राइट अंसर इसका क्या होगा। सभी लोग इसका एंसर कमेंट करेंगे। तो देखें यहाँ कौन सा समिधान संसोधन अधिनियम है तो यह 44 समिधान संसोधन अधिनियम है। जो कि कब हुआ था तो 1978 में हुआ था। और इसी 44 संसोधन के द्वारा आपको याद होगा कि संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार की सूची से हटा दिया गया था। ठीक है। 42 समिधान संसोधन बड़ा महत्पुन है। इसको लगू समिधान कहा जाता है। 1976 में हुआ था और इसी में पहली बार प्रस्तावना में संसोधन किया था। प्रस्तावना में पंत निर्पेक्ष एकता और अखंडता सब्द जोड़ा गया था। समाजवादी पंत निर्पेक्ष अखंडता सब्द जोड़ा था। ठीक है। याद रखेगा चली अगला प्रश्ण हामारा कि मेजर ध्यांचंद खेल रतन पुरस्कार 2022 से किसह सम्मानित किया है। देश का यह सरवुच खेल रतन एवार्ड है, खेल के सितर में दिया जने वाला यह सरवुच सम्मान है, मेजर ध्यानचंद खेल रतन पुरसकार, यहाँ 2022 में किसे दिया गया था, तो यह दिया कहता था सरत कमल अचन्ता को, यहाँ टेबल टेनिस के खेलाडी है, याद देगा, चेले कुस्ट नमबर 24 है कि अंतराश्ट्री जव विविद्दिता दिवस किस सतारिख को मनाया जाता है, अंतराश्ट्री जव विविद्दिता दिवस, बताएं इन्टरनेशनल बाइओ डाइवर्शिटी डे कब मनाया जाता है, तो फ्रेंट्स यहाँ प्रतीक व बायो डाइवर्शिटी, from agreement to action, build back, यहां में लिखता हूँ, build back, बायो डाइवर्शिटी, याद रखेगा, 22 अप्राइल को पृत्वी दिवस मनाया जाता है, 22 मार्च को जल दिवस मनाया जाता है, और 22 मार्च को बिहार दिवस भी मनाया जाता है, 1 दिसंबर को विश्व एड दिवस मनाया जाता है, चली अगला प्रश्ण है, कि किरती लता किसकी रचना है, बीवी आई कोस्टन है, किरती लता किसकी रचना है, किरती लता पदावती, किरती पताखा, यह भी याद रखेंगी, किरती पताखा, यह सभी रचनाय जो है, यह मैथिल कोकिल, विद्या पत गौतम बुद्ध के संब्वादों की भासा क्या थी अच्छा गौतम बुद्ध ने जो पहला उपदेश दिया था इन्होंने कहां पर तो पहला उपदेश इन्होंने सारनाथ में दिया था रिशी पतनम में दिया था क्या कहलाया तो यहां धरम चक्र परवर्तन कहलाया सरवा ठेखा निम्नलिकृत में से किस देश से होकर के नहीं गुजरती है बहुमद्ण रेखा को विशुवत रेखा भी कहा जाता है जीरुडिगडी हे अक्षांस परिस्थित यहाइक कालपनिक रेखा है और बहुमद्ण जो है यहां टोटल तेरह देशों से हो करके गुजरती है और टोटल तीन महादीपों से हो करके गुजरती है इन तीन महादीप जिन से हो करके गुजरती है यह दक्षिन अमिर्का है अफ्रिका है और एसिया महादीप है किस देश से हो करके यहां नहीं गुजरती है तो यहां मैक्सिको से हो करके नहीं गुजरती है चलिए 28 नंबर है कि नागफणी के पौधों में प्रकास संसलेशन निमलेकित में से किस भाग में होता है सबी लोग इसका एंसर कमेंट करें देखिए सेसन लंबा हो सकता है लेकिन बड़ा ही महत्पूर्ण है इसको आप पूरा देखिए नागफणी पौधे के में प्रकास संसलेशन किस भाग में होता है तो ये तने में होता है ध्यान रखिएगा यह एक मरवस्थरिय पौधा है नागफणी निमलेकित में से कौन से सजीवों जन्तू और पौधे दोनों सजीव में आते हैं ये आपको पता है दोनों के लक्षनों में सम्मिलित है तो कौन से इसमें सजीव यानि कि जन्तू और पौधे दोनों के लक्षनों में सम्मिलित है तो उधीपन के प्रती अनुक्रिया प्रजनन उत्सर्जन स्वासन ये सभी जो है ये सजीवों के मुख्य लख्षन है तो उपर इक सभी इसका राइट अंसर हो जाएगा बिटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है अचा बिटामिन डी को क्या कहा जाता है तो रासानिक नाम इसका कैल्सी फेरोल होता है और बिटामिन डी की कमी से रिकेट्स होता है और ऑस्टीयोपोरोसिस याद रखेएगा ठीक है एसकर्वी बिटामिन सी की कमी सो होता है बेरी बेरे बिटामिन बी की कमी सो होता है रतांदी बिटामिन एक की कमी सो होता है Next question है हमारा किनमलेकित में से कौन सा प्रकास संसलेशन की क्रिया के लिए आवस्चक नहीं है कौन सा इसमें से प्रकास संसलेशन की क्रिया के लिए आवस्चक नहीं है तो दिखे क्लोरोफिल आवस्चक है करवंडेकसाइड आवस्चक है प्रकास आवस्चक है ठीक है ऑक्सीजन इसमें आवस्चक नहीं है किलेर? चलिए. इंदरावती Tiger Reserve किस राज में है? अचा बिहार में बालमी की Tiger Reserve है जो कि पस्चिम चंपारन जीला में है तिक है याद रखेगा नागी नक्टी पकषी बिहार जमुई में है चली इंद्रावती टैगर रिजर्प ये 36 गड में है अच्छा 36 गड में एक प्रसिद कोईला की खादान है इसका नाम याद रखेगा हो सकते हैं आप से पूछ लिया जाए गेवरा औसी खादान कहां पर है या सिर्फ गेवरा ही आपसे पूछा जाए कि गेवरा खादान कहां पर है तो याद रखेगा 36 गड में है चले नेक्स्ट कुछ सन है कि संक्तराष्ट संग की अस्थापना किस सित्थी को हुई थी आप सिर्फ डेट पूछा जा रहा है चले सभी लोग अंसर कमेंट करिएगा संक्तराष्ट संग की अस्थापना किस तारिक और किस सन में हुई थी तो यह 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी 24 अक्टूबर के दिल इसका हेटक्वाटर कहां पर है इसका हेटक्वाटर निव यॉर्क में है ठीक है चले एंटोनियो गुटेरस इसके महा सची हुएं कामर धिल देखे प्रशन आ गया कि कामर धिल बिहार की किस जिला में है तो देखे यह जो कामर धिल जो है कामर लेक जो है यहां मैंने बताया बेगू सराय में है और बिहार का यह पहला रामसर अस्थल है ठीक है चले नेक्स्ट कुस्सन है हमारा है कि बिहार में भारती राष्टी कॉंग्रेस का पहला दिविशन कव हुआ था। बिहार स्पेसल का मैंने तीन वीडियो कवर कराया हुआ है। अब सर्च कर लिजे बिहार पुलिस, बिहार स्पेसल, सक्सस केंदरा आपको वीडियो मिल जाएगा। या फिर आप चैनल पर चले जाएए, या फिर लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां क्लिक करके दिख लिजे। देखे भारती राष्टी कॉंग्रेस का पहला जिविशन बिहार में जो हुआ था, यह 1912 में हुआ था, कहां पर तो यह बाकिपूर पटना में हुआ था, ठीके इसकी अधिक्स्ता आरेन माधोलकर ने किया था, दूसरा 1922 में हुआ था, कहां पर तो गया में, इसकी अधिक देश्था, सियार दास ने किया था, यानि कि चितरंजन दास ने किया था, नेक्ष्ट खुश्चन हमारा की उने हर सरकार के मिशन 5.0 का संबंद किस्स्से है, इसका संबंद जो है, hain रख deleगा किस्से है, तो यह बिक्षा रोपन से संबंदित है, यह जो मिशन 5.0 है इसके तहट पांच कडोड ब्रिक्ष लगाने का लक्ष रखा गया है बिहार सरकार के दुबरा रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानि कि DRDO की बात की जा रही है इसका हेटक्वाटर कहां परिस्तित है अचा DRDO का हेटक्वाटर जरा पहले आप इस्रो का हेटक्वाटर बता दीजी इस्रो का हेटक्वाटर कहां पर है इस्रो के हेटक्वाटर कहां पर है बताईए लेके DRDO का है अस्थापना कब हुआ था तो 1958 में हुआ था इसका headquarter कहाँ पर है तो नई दिल्ली में है इसरो का headquarter बैंगलूरू में है ठीक है चलिए 1969 में इसरो की अस्थापना हुई थी टोक्यो ओलम्पिक में भारत ने कूल कितने पदक जीते थे बताईए अगला ओलम्पिक जो होगा ये 2024 में होगा कहाँ पर तो फ्रांस की राज़ानी पेरिस में होगा क्लियर है चलिए टोक्यो ओलम्पिक में भारत ने कितने मेडल जीते थे टोटल साथ पदक जीता था भारत ने टोटल साथ पदक एक स्वन पदक जीता था दो रजत पदक जीता था और चार जो है कांस पदक जीता था इनको जोर दीजिए देखे साथ राय टंसर हो जाएगा और एक मात्र स्वन पदक नीरज चोपडा ने जैबलीन थ्रो में जीता भाला फेक में जीता था ठीक है याद रखिएगा अर्थ-शास्त के छेतर में साल 2022 के नॉबेल पुरस्कार से किसे समानित किया गया था अर्थ सास्त के छेत्र में पुछा गया है तो देखे तीन लोगों को यहाँ अवाड दिया गया था कौन-कौन से हैं यह तो इनका नाम याद रखेंगे बेन एस बर्नान के ठीक है एक नाम यह हो गया दूसरा नाम यहाँ पर दिखे डगलस डायमंड है और तीसरा नाम फिलिप डायववीग यहां में लिखता हूँ फिलिप डायववीग ठीक है याद रखेगा बेन एस बर्नान के डगलस डायमंड और फिलिप डायविग ठीक है याद रखिएगा अपसन एर आइट अंसर हो जाएगा नयमलेकित में से किस सिख गुरू ने गुरू मुखी लिपी की सुरुवात किया था तो ये सिखो के दूसरे गुरू थे गुरू अंगद देव इन्हें नहीं किया था ठीक है अचा एक आदी गरंथ की रचना पूछा जाता है आदी गरंथ की रचना किसने किया था तो ये सिखो के जो पाँचवे गुरु थे गुरु अरजुन देव इनों नहीं किया था गुरु अरजुन देव ने अचा गुरु अरजुन जेव की हत्या किसने करवाया था त और सिखों के जो नवे गुरु थे गुरु तेग बहादूर, इनकी हत्या और एंगजेब ने करवाया था, सिखों के जो आखरी और दसवे गुरु थे, गुरु गोबिंद सिंग, इनका जनम कहां पर हुआ था, तो बिहार में हुआ था, 1666 में, और इन्हों ने खालसा पंथ क्या स्थापना कब किया था, 1699 में, ठीक है, चलिए, 15 डिग्री सेल्सियस तापमान है, 15 डिग्री सेंटिग्रेट, इसको फारनहाइट स्किल पर बदलना है, तो मैंने आपको फर्मुला बताया था था ना, कि C अपन 5 एक्वल टू F माइनस 32 अपन 9 होता है, अब यहाँ प पर 15 पूट कर देजिए, ठीक है, F माइनस 32 अपन 9, देखे, 5 से यहाँ पंदरा हो जाएगा, और यह क्रोस मल्टिपिलकेशन किजिएगा, तो यह 9 तिरिका कितना हो जाएगा, 27 हो जाएगा, इधर कितना हो जाएगा, F माइनस 32, यह माइनस इधर आएगा, तो यह पलस में द्यान रखिएगा, चल यह अगला प्रश्ण है, कि 2011 की जनगन्य का नुसार बिहार का सबसे कौम लिंगानुपात वाला जिला, बिहार की जनगन्या से बिहार पुलिस में प्रश्ण बनता है, तो मैंने यह सारा प्रश्ण आपको अल्री बिहार स्पिसल में करा दिया है, तो एक बार आप जाएए और उनको देख लिजिए, तो देखिए सबसे ज़्यादा लिंगनुपात जो है, यह गोपाल गंज का है, और सबसे कौम लिंगनुपात मुंगेर का है, मुंगेर के कितना है तो 876 है, गोपाल गंज के कितना है तो 1021 है, अच्छा यह तो बात हो जीलो की अगर आपसे पूछेघा कि बिहार का लिंग अनुपाद कितना है? बिहार का लिंग अनुपाद नौसोर अथारा है कितना है? 918 है, ध्यान रखेगा, क्लियर है, याद रहेगा, और सबसे ज़्यादा अगर जन घनत वाला जिला पुछेगा बिहार का, तो सबसे ज़्यादा जन घनत तो सीवहर का है, सबसे कम पुछेगा तो कैमूर का है, सबसे कम किसका है, कैमूर का है, क्लियर है, सबसे ज़्यादा सक सर्थादर कहां पर है तो रोहतास का है आपात उपबंद का उलेक भारती समिधान की किस भाग में है आपात उपबंद जो है इसका उलेक किस भाग में है देखिए यहां पर भाग 15 में क्या है तो भाग 15 में निर्वाचन है औरुचे 324 से ले करके औरुचे 339 तक में यह आप अपात उपबंद पुछा गया है, तो अपात उपबंद जो है, भाग 18 में है, अनुछिद 352 से लिकरके 360 तक में, अनुछिद भाग 17 में क्या है, तो भाग 17 में राज भासा है, सबको ध्यान रखियेगा, ठीक है, चलिए, 302 में क्या है, तो राज्यों में राष्ट पति सास है और 360 में वितिया पातकाल का वर्डन किया गया है सेंग्त राष्ट संग के आकड़ों का नुसार कौन सा देश अब विश्व का सबसे अधिक जनसंख्यावला देश है बताईए यहां देश कौन सा है तो यहां देश अपना प्यारा भारत है भारत जो है सबसे जाधा जनसं बताईए तो विदृत्वी फ्यूज जो होता है यहां विदृत्धारा के उसमिय प्रभाव या धारा के उसमिय प्रभाव कहिए इस पर यहां अधारित है विदृत्वी फ्यूज जो होता है यह हमेशा लाइव वायर में हमेशा यहां लाइव वायर में जोड़ा जाता है द्यान रखेगा और यहां किसका मिसर धातू है किससे मिलकर के बना होता है तो यहां टीन और लेड का मिसरन है ठीक है चली से भी द्यान रखेगा भारत में सरोच नयायले में न्युक्त होने वाली पहली महिला नयादिस कौन थी? सरोच नयायले में न्युक्त होने वाली पहली महिला नयादिस सरोच नयायले पुछा गया है तो राइट अंसर इसका हो जाएगा फातिमा बीबी बरतमान में पतना हाइक के मुखे नहाँ जिस कौन है ये बी प्रश्न बन सकता है तो justice के विनोद चंदरन है विनोद चंदरन याद रखेगा ठीक है चले next question है कि कौनसी ग्रंथी आपात ग्रंथी भी कहलाती है तो यह ग्रंथी कौनसी है तो ध्यान रखेंगे यह ग्रंथी जो है यह अधिविक्र ग्रंथी है adrenal gland है इससे निकलने वाला जो हार्मोन है उसको उड़ो और लड़ो हार्मोन कहा जाता है यह भी आप ध्यान रखेंगा next question है कि किसे तिथी को डॉक्टर राजिंदर प्रसाद को समिधान सभा का अस्थाई अध्यक्ष चूना गया था अभी मैंने आपको discussion के दारान बताया था इसलिए मैं बोलता हूं कि जो भी मैं discuss करूंगा उसको ध्यान से सुनियेगा देखें यह बनाया गया था ग्यानपीट पुरसकार से सम्मानित प्रथम व्यक्ति कोन है तो यहाँ जी संकर कुरूप है 1965 में इनको ग्यानपीट पुरसकार दिया गया था गोविंद संकर कुरूप को अगला प्रशन है कि दिल्ली सल्तनत के किस सासक ने सरो प्रथम दिल्ली को अपनी राजधानी बना था चलिए कमेंट करिए एंसर इसका तो देखिए अगर बात करें हम तो 1206 में कुतुबदीन एबक ने गुलाम वंस की अस्थापना किया था ठीक है यानि कि कहेंगे तो दिल्ली सल्तनत की अस्थापना किया था और राजधानी कुतुबदीन एबक ने लाहौर को बनाया कि तंजोर का राज-राजश्वर सिवमंदिर का निर्मान किसने करवाया था बताई राइट अंसर क्या हो जाएगा तो करेक्ट अंसर इसका राज-राज प्रथम हो जाएगा राज-राज प्रथम जो था या चोलवंस का सासक था चोलवंस क्या स्थापना किसने किया था तो विजियाले ने किया था ठीक है चोलवंस की राजधानी तंजोर हुआ करती थी और तंजोर के राज-राज़श्वर सिव मंदिर का निर्वान राज-राज प्रतम ने करवाया था और यह जो राज-राज़श्वर सिव मंदिर है इसको बिरहदेश्वर मंदिर के नाम से भी जा जाता है। चलिए। 1861 में भारति ये परिशत अधिनियम किसमे में वैसराय कौन फा ऐसराय कौन था है kg बारति परिशुद अधिनियम था उसे में वैसराय कौन था लौर केनिंग था औरबà वं रे cathеци उत्सांत्रता हुई थी यही था यानि कि यहां अंतिम गौर्णर्णर्णल और यहां पहला वाय सराय था, ठीक है? अगला प्रश्ने हैं मारा कि हडपा अस्थल किस नदी के टट परिस्तित है हडपा जो है या किस नदी के टट परिस्तित है मोहन जो दाड़ो मोहन जो दाड़ो जो है या सिंदु नदी के टट पर है और हडपा रावी नदी के टट पर है ठीक है लोथल भोगवा नदी के टट पर है सब ध्यान यहां था कौन तो यहां बलवन था बलवन जो था यहां कहा था कि सुल्तान को यहां मानता था ऐसा कि सुल्तान को पृतिवी पर यहां अल्ला का प्रतिनिदी यानि कि नियामति खुदा ही मानता था और बलवन का नुसार सुल्तान का स्थान पैगंबर के बाद आता था तो य नौरोज उत्सो मानाना इसी ने सुरू करवाया था चलिए गुलाम वंसका सासक था बंगाल विभाजन को किसके कारेकाल में रद किया गया था तो बंगाल विभाजन हुआ था 1905 में लौड करजन के समय में और ये रद किया गया था लौड होर्डिंग दूतिय के समय में थिवरी अप सरपलस भैलू प्रतिपादित किया था किस ने अत्रिक्त मुल्य का सिधान्त प्रतिपादित किया था तो फ्रेंट्स यहां किया था काल माक्स ने अपने पुस्तक दास कैपिटल में थिवरी अप सरपलस भैलू को प्रतिपादित किया था काल माक्स के एक और रखेंगे इसको भी थिक है चली काल माक्स हो जायेगा राइट इनसर अगला प्रश्ने की आलमगीर नामा नामक गरंथ का संकलननियरखत का संकलन जो है यह किसके दो राकिया इसका हो जायेगा मिरजा मुрист काजिम के दोवारा ठीक है गुलबजन बेगम ने हुमाईव नामा लिखा है हुमाईव नामा ध्यान रखिएगा चलए नमने लेकित में से किसके दोवारा read data book का प्रकासन किया जाता है देखें read data book क्या है तो इसमें जितने भी संकटापन यानि कि जो बिलुप्त होने के कागायर पर प्रानी है उनको इसमें सूची में रखा जाता है इस book में सामिल किया जाता है यहां जारी करता है IUCN, देखे, IUCN, option B right answer हो जाएगा, IUCN का full form होता है, International Union for Conservation of Nature, 1948 में इसका स्थापना हुई थी, और इसका headquarter Switzerland के Gland सहर में है, ठीक है, चलिए, अगला प्रशन है किने मने लिखित में से किस ने कहा था, फ्रेंट्स एक बार सेसन को like कर दीजिये, कि इतिहास वर्ग संघर्ष की कहानी है, ये किस ने कहा था, तो फ्रेंट्स ये कहा था, Karl Marx ने, Karl Marx ने अपनी रचना Communist Manifesto में कहा है, कि इतिहास वर्ग संघर्ष की कहानी है, और उतपादन का जो अधिकार है, ऐसा तबका है, जो अम बंझीत रहा है इसलिए इतिहास वर्ग हमेशा एक संगर्श की कहानी है यह काल माक्स ने कहा है चलिए शेलम इसपात संत्र कहाँ पर है सेलम इसपात सेंत्र अब यहाँ पर ध्यान जीजेगा देखे सबसे पहले आप जान लीजे सेलम कहाँ पर है तो सेलम तमिलाडु में है अच्छा एक विश्विश वरया इस्टील प्लांट है यहां में लिग देता हूँ विश्विश वरया इस्टील प्लांट यह कहाँ पर है तो यह करनाटक में है विश्विश वरया कहाँ पर है करनाटक में पूछा जाता है भाई भिलाई कहाँ पर है भिलाई स्पात सेंत्र चतिसगड में है राउर किला उडिसा में है दुरगापूर पस्चिम मंगाल में है वो कारो जारखंड में है, ठीक है, चलो एगला प्रश्ण है हमारा कि दीपा कहां के अस्थानांतरित क्रिशी का नाम है, देखें दीपा जो है ये एक अस्थानांतरित क्रिशी है, कहां का, बताइए, जूम क्रिशी जो है ये भी अस्थानांतरित क्रिशी है, और ये पहारी श्याद रहेगा, ठीक है? नेक्स्ट कोसने का स्थानिय पवनों हम उनके प्रवाह छेतर में कौन सुमलित नहीं है, नहीं पुछा गया है, देखे बोरा इटली का है, जो स्पेन और फ्रांस में बहती है इसका प्रभाव उस्पेन गया है देखने को मिलता है तो यहीं गलत दिया गया है खमसीन मिसर का है यह बढ़ा महत्पोण है फुछा जाता है कहाँ कहा है तो मिसर का है हरमाटन अफिरका के पस्मी टड़ड़ पर चलता है इसे डॉक्टर हवा के भी नाम से जाना जाता है, गिनी टट पर इसको डॉक्टर हवा के नाम से भी जाना जाता है जैंद्रम के 23 तिर्थंकर कौन थे जैंद्रम के संस्थापक रिसवदेव थे पहले तिर्थंकर रिसवदेव थे ठीक है 23 पुछा गया है 23 पारसवनात थे आखरी और 24 वे बर्दमान महावीर थे इनको जैंद्रम का वास्तविक संस्थापक माना जाता है ठीक है याद अरिष्ट नेमी 22 वे तिर्थंकर थे और नेमी नात 21 वे तिर्थंकर थे चलिए नेक्स्ट को से हमारे कि राज पुनर गठन आयोग की सिफारिस के बाद बिहार विधान सभा में निरवाचित सदस्यू की संख्या क्या थे राज पुनर गठन आयोग लागू कब किया गया था राज पुनर गठन अधिनियम तो यहाँ 1956 में और राज पुनर गठन आयोग के अध्यक्ष फजल अली थे और दिखे राज पुनर गठन आयोग की सिफारिस के बाद साथ बिहार विधान सभा के निरवाचित सदस्यू के संख्या 330 से घटा करके 330 से घटा करके 318 कर दिया ग अगला प्रश्ण के लिए कौन सा असत्य कथन है विरंजक्षून ब्रेचिंग पावडर इसका फोर्मूला क्या होता है C A O C L 2 होता है याद रखेगा formula बड़ा महत्पूर्ण ہے यहाँ की पृर्मूला होता है यहाँ कम विले होता है यहाँ पर दीके जल में अधिक विले होता है हलके पिलरंग का चून है अक्सिकारक है और तनु अमल की प्रतकिरिया से क्लोरीन इसकासित करता है जनवरी 2023 में बिहार के दूसरे तरा मंडल का उद्घाटन राजी के मंत्री ने कहां पर किया है तो दूसरा तरा मंडल है और इसका उद्घाटन किया गया है कहां पर तो दरभंगा में ठीक है चले नेक्स कोस्टन है कि हर गोविंद खुराना को किस अभिसकार के लिए सम्मानित किया गया था हर गोविंद खुराना को किस छेतर में नोबल पुरुसकार दिया गया था पहले आप जड़ा कमेंट करके बताइए हर गोविंद खुराना को चिकिच्चा के छित्र में 1968 में नोबेल पुरुसकार दिया गया था जीन संसलेशन के लिए ठीक है नेक्ष कोशन है कि निती आयोग का स्वरूप क्या है तो देखे निती आयोग की अस्थापना योजना आयोग के अस्थान पर एक जनवरी 2015 को किया गया था इसके अध्यक्ष कौन होते हैं तो भारत के प्रधानमंत्री होते हैं यानि कि बरतमान में नरेंद्र मुझी इसको उपाध्यक्ष कौन है तो उपाध्यक्ष सुमन बेरी हैं कौन है सुमन बेरी उपाध्यक्ष है और इसके CEO याने कि Chief Executive Officer मुक्य कारिकारी अधिकारी कौन है तो वी वी आर सुब्रमने हैं, वी वी आर सुब्रमनयम ठीक है याद रखेंगे सुब्रमनयम ये CEO है ये उपाध्यक्ष है सुमनवेरी यह एक परामर्स दात्री संस्था है मंतकब उल्लुबाब के लेखा कौन है? तो फ्रेंट्स इसको लिखा किसने है? तो इसको खाफी खाने लिखा है ठीक है खाफी खाने लिखा याद रखिएगा यह जो मंतकव लुबाव है इसको तारीखे खाफी भी कहा जाता है यहाँ फार्सी भासा की एक किताब है ध्यान रखिएगा inpor Hydra इतने विशे हैं तो 29 विशे हैं इससे भी आप ज्यान रखेंगे ठीक 11 या नसुची में रखा गया है ठीक है टोटल 12 अनसुची या है 11 में इसको रखा गया है क्लियर तो राइट अनसर इसका राज्य सुची हो जाएगा अनुचे 40 में क्या है तो ग्राम पंचायत का संगठ क्या है यह मैंगनीज इसकी पुछा जरा अक्सिकरन संख्या देखे क्या मैंन फॉर अचाहिए एक क्या पोटैसियम है इसका इलक्ट्रोनिक विनियास कितना होता है विनियास इसका कितना होगा दो, आठाar कितना हो गया दो, आठाट, दस, आठारा और एक, उनिस हो गया यानि कि एक इलक्ट्रोनी ये त्याग देगा त्याग कि ये श्टेबल होना चाहेगा तो जब एक त्याग देगा तो इस पर चार्ज कितना होगा positive आएगा यानि कि इसका valency 1 हो जाएगा manganese का निकालना है तो हम इसको x माल लेंगे oxygen का कितना होता है oxygen का atomic number 6 होता है electronic 8 होता है electronic 2 और 6 होगा तो ये 2 ले लेगा तो ये stable हो जाएगा तो 2 ले रहा इसलिए minus 2 और 4 oxygen है यहाँ पर तो गुना 4 equal to 0 इसको solve कर दिजिए तो ये देखे एक x और ये 4 दूना 8 लेकिन minus है तो minus 8 है equal to 0 अब यहाँ देखे एक और minus 8 है तो ये minus 7 हो जाएगा और ये minus 7 जब इधर जाएगा तो ये plus 7 हो जाएगा तो manganese के oxygen संक्या KMN4 में plus 7 है तरीका मैंने आपको बता दिया सिंगरावली है सिंगरावली मध्यप्रदेश में है उमरिया भी पूछा जाता है उमरिया कहाँ पर है तो उमरिया भी मध्यप्रदेश में है ध्यान रखेगा उसके बद रामगड और देवगड रामगड और देवगड ये जारखन में है ठीक है अगला प्रशने किस देश को निपन कहा जाता था, निपन पुराना नाम किस देश का था, तो ये जापान का था, इराक का पुराना नाम क्या था, इराक का पुराना नाम मेसोपोटामिया था, थाइलेंड का पुराना नाम सियाम था, ठीक है मैनमार का पुराना नाम क्या था वर्माधा सबको ज्यान रखिएगा चलिए अनविकरणिया उर्जा और एक नविकरणिया होता है नविकरणिया तो नविकरणिया उर्जा में ये पमन सूरी जल ये सब आते हैं अनविकरणिया में कोईला हो जाएगा अगला प्रशन है कि उक्रेन की राजधानी कहां पर है बड़ा ही महत्पूर्ण कोस्तर है ये उक्रेण की राजधानी कहां पर है ये उक्रेण की राजधानी बताना है कहां पर है तो ये उक्रेण की राजधानी क्यू है क्यू है अगला प्रशने की ने मिले कितमें से कौन सा इसमें से मूल मात रख नहीं है मूल मात रख नहीं है टोटल साथ मूल मात रखें उगली पर काउंट करें यहां में लिगेता हो मीटर सेकेंड उसके बाद आपका मौल मौल के बाद हो जाहेगा एंपियर है है उसके बाद केलीविन केलिविन अप मान मातisierung केलिविन उसके यह साथ मूल मात रखें इसमें से देखेगा तो कौन सा नहीं है तो इसमें से देखिए ऊम नहीं है बाकी मीटर सेकंड एंपियर यह मूल मात रखें ऊम नहीं है चले अगला प्रशन की बिहार के कितने वक्तियों को 2023 में पदम सिरी एवार्ड दने की घोशना की गई है कितने व्यक्तियों को तो देखे टोटल पदम सिरी जो है टोटल पदम पुरसकार की बात करें तो टोटल पदम पुरसकार 2023 में 106 लगों को दिया गया है जिसमें से 6 लोगों को पदम भुशन 9 लोगों को पदम भुशन औ कौन-कौन से हैं, तो आनंद कुमार हैं, सुभद्रा देवी हैं और कपिल देव प्रसाद हैं, इनका नाम याद रखेंगे, एक बार और मैं रिपीट कर रहा हूँ, आनंद कुमार, सुभद्रा देवी और कपिल देव प्रसाद, चले पुस्ताज या पुष्टा घास का मैद उस्तान जो है यह यह कहा पर है पुश्थाज घास का प्रदेश कहा पर है इंगे बिहार पुरिस पूछा जाisis चुका है से तो हंगरी में हैं हंगरी में हैं ठीक हैं केंटबरी न्यूजर द्मेर है लानोग कोलंबिया और बेनेजुएला दोनों देशों में आता है कमपास ब्राजील में है कमपास ब्राजील में है और पमपास याद रखेंगे अर्जेंटीना में है चले नेक्ष कुस्टन है हमारा कि भारत का पहला एकुआ पार्क किस राज में स्थापित होगा पहला एकुआ पार्क है इसलिए म परिवर्तन होता है अनुत कर्मणिये यानि कि जब एक format से एक state से दूसरे state में जब पदार जाता है तो वो फिर से पहले state में नहीं आ सकता है इसी को अनुत कर्मणिये कहेंगे यंदे में अनुत कर्मणिये कहा जाता है इसको ठीक है अनुत कर्मणिये तो यहाँ पर उत कर्म में भी परिवर्तन होता है लेकिन यह एक उतकर्मनिय नहीं यह एक अनुतकर्मनिय परतिक्रिया है ठीक है नेक्स्ट कोसन है कि निमनलिकित में से कौन सा भाग मनुस्य के नर परजननतंत्र में होता है नर परजननतंत्र पुछा गया है मादा नहीं पुछा गया है नर पुछ अगला प्रश्न के भारतिय समिधान के 369 का संबंद किस्से है 369 जो है यह संबंदित किस्से है तो 369 समिधान संसोधन से संबंदित है और यहां समिधान के भाग 20 में है समिधान संसोधन से ठीक है आपातकाल 352 में है राष्टपति सासन 356 में है फिति आपातकाल 360 में है 370 ज लेगला प्रश्न की शीसवुनाग ने अपनी राजधानी कहाँ बनाई थी, अचा सीवुनाग ये था कौन, तो दीखिए हरेंक Strategic वंस का जो आख 친구 अंखरी सासक था नागदसक था। इसको अपदस्त करके सिसुनाग ने मगत पर सिसुनाग मन्सका स्थापना किया था और इसने राजधानी को पाटली पुत्र से हटा करके वैसाली ले गया था Hermann नाग दसक ने, अपने राजधानी वैसाली ले गया और पुना जब शिसुनाग का उतरा अधिकारी काला सोख हुआ तो काला सोख ने राजधानी को फिर से वैसाली से पाटली पुत्र ले गया अगला प्रश्ण है हमारा कि मंदार परवत बिहार की किस जिला में है तो मंदार बाका में है ठीक है बाका में है समुदर मंथन में इसका जिक्र किया गया है बाका में है नेक्स्ट कोशन है रोकेट किसके सनरक्षन के सिधान्त पर कारे करता है तो रोकेट जो है यहां रेखि ये संवेग संरक्षन के सिधान्त पर कारे करता है अगला प्रश्ण हमरे की निमलकित में से कौन सी नदी अफिरिका महादीप में इस्तित नहीं है नील अफिरिका में है जांबेजी अफिरिका में है ये पोटो मैक अफिरिका में नहीं है पोटो मैक जो है ये उत्तरी अमिर रहे हैं अगला फ्रशने कि मानत वच्ण का अध्यान करने वाली विज्ञान की साखा क्या चछा डिज लाई कर दीजए तो यह डर्मेट लोजी क्या काहलाती है क्या है डर्मेटलोजी को चली अगला प्रश्ने है कि लोगलेखा समीती अपने रिपोर्ट किसको प्रस्तुत करती है लोग लेखा समीती में टोटल 32-10 से होते हैं ये राजसभा से और साथ लोगसभा से ठीक है लोगसभा के अध्यक्ष को यह अपनी रिपोर्ट प्रकासित करती है चले next question है हमारा कि अनुवान सिक्ता का जनक कौन है अनुवान सिक्ता का जनक माना जाता है ग्रेगर जौन मेंडल को ठीक है लैंड श्टिनर ने बलड गुरूप का खोज किया था रोबर्ट ठुक ने कोशिका के किया था और लिनियस को जो है ध्यान रखेंगे इनको आधोनिक वर्गी करन का पिता कहा जाता है चले कैरूलस लिनियस को देखे भारतिय समिधान में चुनाओ प्रनाली का प्रवधान किन अनुछेद में किया गया है चुनाओ प्रनाली यहां किस भाग में है तो भाग बताईए सबसे पहले भाग 15 में है भाग 15 में अनुछेद 324 से 329 तक में और 326 अनुछेद जो है इसमें व्यस्क मत अधिकार की बात कही गई है बोट देने का अधिकार इसी अर्टिकल में है अगला प्रशन है हमारा कि किस देश के प्रसिद फूटबॉलर पेले का हाल ही में निदन हो गया है पेले कहां के महान फूटबॉलर थे प्रसिद फूटबॉलर थे तो पेले ब्राजील के महान फूटबॉलर थे Next question है हमारे कि भारत में पहली बार डांक टिकट का प्रचलन कब प्रारंब हुआ भारत में पहली बार डांक टिकट का प्रचलन कब प्रारंब हुआ चले सभी लोग एंसर कमेंट करेंगे तो देखिए ध्यान दीजिये का फ्रेंड्स यह हुआ था 1854 में लॉड डलहोजी की समय 1854 में ही नया पोस्ट ओफिस एक्ट पारित हुआ था और उसे समय पहली बार डांक टिकट का प्रचलन हुआ था 1853 में लॉड डलहोजी की समय ही पहली बार रेल गाली चलाई गई थी बंबई से ठाने की बीच में उड डिस्पैच इसी की समय लाए गया था साथी साथ ब्यापगत का सिध्धान्त डॉक्टरिन ओफ लैप्स दलहोजी नहीं लागो किया था अगला प्रश्ण की विश्व का सबसे बड़ा दुग्द यानि की दूद उत्पादक देस कौन सा है मिल्क प्रोडिसिन कंटरी कौन सा है तो यह अपना प्यारा भारत हो जाएगा नेक्ष्ट है हमारा किनेमलकित में से कौन से एक रुपांतरी ततना है रुपांतरी ततना बार-बार पुछा जाता इस तरह का प्रश्ण बिहार पुलिस में बताईए जल्दी से कमेंट करके कि रुपांतरी ततना इसमें से कौन सा है तो रुपांतरी ततना का उधार ने इसमें से आलू है बाकी सारे जड़ हैं अगला प्रश्ण के अंतिम मौरे सास कौन था मौरेवंस के अस्थापना चंद्रगुप्त मौरे ने किया था किसके साहता से तो चानक के साहता से किसको हरा करके तो नंदवंस के आखरी सासक धनानंद को पराजित करके ठीक है और आखरी सासक इसका ब्रेहदरत था मौरेवंस का इसकी हत्या पुस्यमित्र शुंग ने कर दी और सुंग वन्स की अस्थापना मगद पर किया था पुस्यमित्र शुंग ने चले नेक्ष्ट कुस्सर है हमारा और प्रकास वर्स की काई क्या है प्रकास वर्स की काई क्या है प्रकास वर्स किस की काई है दूरी की काई है ध्यान रखिएगा अगला प्रशने की मंत्री परिशत की नियुकती कौन करता है इसका अंसर आप कमेंट करके मुझे बताइए और बताइए कि इन 100 प्रशनों में से कितने प्रशनों का अंसर आपने सही सही दिया है अपना स्कूर आप कमेंट करके बताइए सेशन को प्लीज लाइक कर दीजिए और इसको सेयर कर दीजिए एक गुरूप